Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो उम्मीद करता हूं लास्ट लेक्चर आप लोगों ने पढ़ लिया होगा, देख लिया होगा, ठीक है। आज हम लोग next topic lecture number 4, chapter number 3, inorganic pharmaceuticals का लेक्चर नंबर 4, और हेडिंग क्या है हमारे पास? Dental products. Dental products है ना, डेंटल मतलब हमारे दांत से रिलेटेड, उसके कुछ प्रोडक्ट्स की बात करेंगे जो इस्तेमाल में आते हैं, ठीक है ना। कौन कौन से हैं? Calcium carbonate, sodium fluoride, denture cleaner, denture adhesives and mouth washes. क्या होते हैं ये सब कुछ, इनको आप समझते हैं डिटेल में। बढ़ते हैं आगे। Dental products क्या है ये? Dental products क्या रहा है? Dental products are the pharmaceutical preparations. ये ऐसी फार्मास्यूटिकल प्रिपरेशन है वाइडली यूज्ड इन डेंटिस्ट्री। सबसे ज्यादा कहां इस्तेमाल होते हैं ये? डेंटिस्ट्री। डेंटिस्ट्री मतलब दांतों का जहां जहां पे इस्तेमाल, यानी हम सीधा कह सकते हैं दांतों के जो डॉक्टर होते हैं वो जो डिपार्टमेंट पूरा है वो क्या कहलाता है? डेंटिस्ट्री कहलाता है, ठीक है। वो जो पूरी इंडस्ट्री है जहां पे दांतों की चीजें बनती हैं वो सारा क्या कहलाएगा? डेंटिस्ट्री कहलाएगी, ठीक है। फॉर द फॉलोइंग पर्पस, क्या क्या इस्तेमाल है dental products के, आओ देखते हैं। टू प्रिवेंट डेंटल कैरीज। बच्चों कैरीज क्या होती है? कैरीज हम लोग कह सकते हैं कैविटीज। दांतों में तुम लोगों ने देखा होगा आ, कुछ लोगों को क्या होता है, गड्ढा सा पड़ जाता है, छेद हो जाता है, ठीक है ना। वो क्यों हो गया? हमारे ऊपर में दांतों में, दांत का अगर मैं एक छोटा सा डायग्राम बनाऊं, ठीक है, तो होता क्या एक्चुअली, ये हमारा दांत होता है और इसके ऊपर ना एक सब्सटेंस होता है जिसको हम लोग कहते हैं इनेमल। सॉरी गलत हो गया ये, इसको हम लोग कहते हैं इनेमल, ये एम है, ठीक है। क्या कहते हैं इसको हम लोग? इनेमल कहते हैं। इनेमल, ये चीज जब गल जाती है, ये चीज जब गल जाती है इस टाइप से, तो होता क्या है, गल गई, यहां से खत्म हो गई, अंदर का दांत मेरा क्या होता है, डायरेक्ट सराउंडिंग, यानी कि ऊपर सराउंडिंग के टच में आने लगता है। हम लोग फिर कुछ भी खाएंगे पिएंगे तो हमको दांत में लगना स्टार्ट हो जाता है। और होता क्या है, जितनी भी वीन्स, जितनी भी वीन्स यानी नसें वगैरह होती है वो डायरेक्ट यहाँ पे रहती है हमारे ना, इस तरह से, और ये चली जाती है बॉडी के अंदर। तो ये जो इनेमल होता है, ठीक है ना, ये जो इनेमल होता है ये मिनरल्स का बना हुआ है, ठीक है। किसका बना हुआ है? मिनरल्स का बना हुआ है। ये गल क्यों जाता है? हम लोग जो खाना खाते हैं, खाना अगर प्रॉपर कुल्ला ना करें, ब्रश ना करें, है ना, रात को सो गए, तो जो खाना मुंह में रह जाता है उसको बैक्टीरिया आके खाना शुरू करता है। बैक्टीरिया जब खाना खाता है, मतलब बैक्टीरिया जब उस खाने को खाएगा तो क्या करता है, बैक्टीरिया उसको खाते वक्त बैक्टीरिया जब उसको खाएगा तो बैक्टीरिया यहाँ पर ना, बैक्टीरिया खा रहा है और यहाँ पर एक खास तरह का केमिकल निकाल देता है वो। ये जो केमिकल होता है, ठीक है ना, ये जो केमिकल होता है वो इस दांत को क्या करता है, इनेमल को गलाना शुरू कर देता है। उस केमिकल में क्षमता होती है इस इनेमल को गलाने की। बात समझ में आ रही है? तो बस इसीलिए हमको क्या होता है, प्रॉपर कहा जाता है रात को सोने से पहले ब्रश करो। ब्रश ना करो तो एटलीस्ट अच्छे से कुल्ला जरूर कर लो, जिससे कि जो मुंह में भरा हुआ थोड़ा बहुत खाना रह गया दाएं बाएं वो निकल के बाहर हो जाए। ठीक है, तो कैरीज मतलब कैविटीज, ये कैविटीज समझ में आई किस तरह से पड़ी। ठीक है, to prevent the dental caries as जो इन कैरीज को रोकेगा उनको हम लोग क्या कहेंगे, एंटी कैरीज एजेंट कहेंगे। ठीक है ना। अब वो बता रहा है dental caries is a multifactorial, कई सारे फैक्टर होते हैं, बैक्टीरिया का एक मैंने बताया, माइक्रोबियल डिजीज, मल्टी फैक्टर से कई सारे कारण हो सकते हैं, बैक्टीरिया मैंने एक कारण बताया। ठीक है, of the calcified tissue of the teeth, यानी जो कैल्सिफाइड टिश्यू की बात कर रहा है ये, ये एक्चुअली इनेमल की बात कर रहा है। किसकी बात कर रहा है? इनेमल की बात कर रहा है। Characterised by demineralisation of the inorganic portion, यानी कि इनेमल में जो इनऑर्गेनिक पोर्शन है उसको डीमिनरलाइज कर देगा, गला के खत्म कर देता है, और कोई अगर इसके अंदर जो ऑर्गेनिक सब्सटेंस है उनको डिस्ट्रॉय कर देता है। ठीक है, which often lead to cavitation. Cavitation मतलब गड्ढे, दांतों में कैविटी पड़ रही है, दांतों में गड्ढे पड़ जा रहे हैं, दिस इज कॉल्ड कैविटेशन। दांतों को गड्ढों को क्या बोल दिया गया है, कैविटेशन। क्लियर है बातें? ओके, एक आ गया हमारे पास कौन, anti caries agent. Dental product में एक हमारे पास कौन आते हैं, एंटी कैरीज एजेंट। नेक्स्ट है डेंटिफ्राइसिस, दंत मंजन। <clears throat> डेंटिफ्राइसिस को हिंदी में क्या कहते हैं, दंत मंजन। तो दंत मंजन से सारी कहानी समझ में आ गया होगा, दंत मंजन हमारे किस काम में आते हैं, हम लोग क्यों उनका इस्तेमाल करते हैं। पढ़ते हैं क्या बोल रहा है, dentifrice is defined as a substance used with toothbrush, हम लोग इसको टूथब्रश के साथ इस्तेमाल करते हैं for the purpose of cleaning the accessible surface of the teeth. दांतों के उन सरफेस को क्लीन करने के लिए जहां पर जो हमको दिख सकता है, जहां तक हम पहुंच सकते हैं। अब जो चीज दांतों के बीचा बीच में है वहां तक पहुंचना मुश्किल होता है, तो उसकी बात नहीं हो रही है। तो डेंटिफ्राइसिस क्या है, ऐसे सब्सटेंस है जिसको हम टूथब्रश के साथ इस्तेमाल करते हैं और दांतों को साफ करते हैं। अवेलेबिलिटी की बात करें तो dentifrices available as tooth powder, पता होगा सब लोगों को, टूथपेस्ट यही पता होगा, लिक्विड के रूप में भी आते हैं, ठीक है, एंड जेल्स, ठीक है। तीन तरीके से हमारे पास क्या है, डेंटिफ्राइसिस की अवेलेबिलिटी है। ये तीनों रूप, चार रूप तुम लोग अच्छे से जानते होगे, इस्तेमाल भी किए होंगे बहुत लोगों ने। क्लियर है?
एग्जाम्पल की बात करें डेंटिफ्राइसिस में कौन कौन आ सकते हैं, तो एक है calcium carbonate, strontium carbonate, dibasic calcium phosphate और कैल्शियम फॉस्फेट। तो चार एग्जाम्पल है, एक या दो याद कर लेना एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से लिखने के लिए। ओके, आगे आते हैं। To clean and polish teeth, बात को समझते जाना। डेंटल प्रोडक्ट में पहले हमने क्या देखा, एंटी केयरिंग एजेंट, ठीक है, एंटी कैरिस एजेंट। दूसरा देखा हमने डेंटिफ्राइसेस, जो दांतों को साफ करते हैं उनको हमने क्या नाम दिया, डेंटिफ्राइसेस। फिर कह रहा है clean and polish the teeth. अब एक नई कैटेगरी आ गई है, तुमने देखा होगा कुछ लोगों के दांत बड़े गंदे से होते हैं, डॉक्टर के पास जाते हैं फिर उनके दांत चमकने लग जाते हैं। होता क्या, साफ करके उनको पॉलिश कर दिया जाता है, ठीक है। The cleaning agent must contain fine particles. भाई देखो, साफ करने के लिए ऑब्वियसली बात है किसी चीज को, दांत पत्थर है, साफ करने के लिए जैसी खुदरी चीज चाहिए होगी, क्या चाहिए होगी, खुदरी चीज। यहाँ लिखा है फाइन पार्टिकल, वो इतना फाइन होना चाहिए कि उसे रगड़ने से दांत में ऐसे कोई चीज रगड़ तो दिक्कत होती है, लेकिन ये पार्टिकल इतने महीन होते हैं, इतने महीन होते हैं कि जब दांतों पर रगड़े जाते हैं तो हमको दिक्कत नहीं होती है, लेकिन दांत साफ हो जाता है। इसीलिए कहा जाता है फाइन पार्टिकल। फाइन मतलब महीन, एकदम महीन। बात समझ में आ रही है? हैविंग सूटेबल एब्रेसिवनेस, ठीक है, एब्रेसिवनेस मतलब घर्षण, टू रिमूव स्टेन, दाग धब्बे जो होते हैं फ्रॉम टीथ, वो क्या कर दिए जाते हैं, हटा दिए जाते हैं, ठीक है ना। उसके अंदर सुटेबल उसका घर्षण होना चाहिए, अदरवाइज वो काम नहीं करेगा। To bring freshness to mouth, अब माउथ में फ्रेशनेस लाने के लिए सब लोग जानते हो क्या होते हैं, mouth washes होते हैं। तो ये चौथा पॉइंट आ गया, तो इसको मैं एक काम करता हूँ, नंबरिंग कर देता हूँ, नंबरिंग नहीं की मैंने यहाँ पर। ये हो गया एंटी केयरिंग एजेंट पहला dental product, डेंटिफ्राइसिस दूसरा dental products, ठीक है, पॉलिश द टीथ तीसरा dental product, bringing the freshness to mouth, यानी कि हम लोग कह सकते हैं mouth washes हैं। ये मेरे पास क्या आ गया, चौथा। माउथ वॉश क्या काम करते हैं, किल करते हैं bacteria forming plaque and bad breath, ठीक है ना, जो गंदी बदबू होती है मुंह की उसको भी रोकता है। प्लेक क्या होता है, तुम लोगों ने नोटिस किया होगा कई बार दांतों के ऊपर कुछ है ना परत जैसी जम जाती है, फिर तुम उसको क्या करते हो, परत जैसी जम जाती है, अगर एक दो दिन ब्रश ना करो या फिर किसी वजह से, कुछ लोगों ने देखा होगा ब्रश रोज करते हैं उसके बाद भी क्या है दांतों के ऊपर एक परत सी जम जाती है, उसको तुम कई बार क्या करते हो दांतों से नोटिस किया होगा, दांतों से तुम अपने उंगली से भी खुरचते हो, अदरवाइज एक हार्ड ब्रश ले लोगे अगर और दांत साफ कर दोगे तो वो प्लेक सारा छूट जाता है, एक तरह से पपड़ी सी जम जाती है, उसको हम लोग क्या कहते हैं, प्लेक बोलते हैं, नुकसानदायक होता है वो। It also remove mucus and food particle in the throat. अब जो माउथ वॉश होता है, अगर जिन लोगों ने इस्तेमाल किया होगा जानते होंगे, हम लोग क्या करते हैं, कुल्ला करते हैं, हल्का सा घर करते हैं और फिर थूक देते हैं। तो गले में भी कई बार क्या रहता है, फूड पार्टिकल जो, जो यहाँ फंसा रह गया है उसकी वजह से क्या हो गया, म्यूकस वगैरह जमा होगा जो गंदा वाला होता है, वो उस गार्गल के साथ क्या आता है, बाहर आ जाता है। तो लिखा हुआ है रिमूव म्यूकस, म्यूकस मतलब जानते हो ना म्यूकस क्या होता है, लिसलिसा पदार्थ जो होता है हमारे मुंह के अंदर उसको म्यूकस कहते हैं। And food particle in the throat, जो गले में म्यूकस और थ्रोट वो है उसको हम लोग रिमूव कर सकते हैं माउथ वॉशेस की हेल्प से।
Three types of mouth wash available. Mouth wash की भी तीन कैटेगरी है, ठीक है। प्लेक इनहिबिटिंग, अगर किसी के दांतों में प्लेक बहुत बन रहा है, ठीक है ना, तो उस प्लेक को रोकने के लिए क्या है, प्लेक की वजह क्या है, ठीक है ना, प्लेक में जो आ, हम लोग जो खाना खा रहे हैं बैक्टीरिया आ रहा है, उसकी वजह से प्लेक बहुत ज़्यादा हो रहा है, तो हम लोग क्या करते हैं, दिन में दो तीन बार ब्रश तो नहीं कर सकते, इसको डालेंगे और दो तीन बार दिन में <coughs> कुल्ला कर सकते हैं, तो प्लेक रुक जाएगा। एंटी जिंजवाइटिक, जिंजवाइटिक मतलब जब भी वर्ड आएगा समझ जाना गम्स, गम्स यानी मसूड़े, ये गम गम वाला गम नहीं है, ये गम मसूड़े है, ये गम क्या है, मसूड़े है। Anti gingivitic use for preventing gum disease, जो मसूड़ों की प्रॉब्लम्स होती है, डिजीज होती है, उनको रोकने के लिए। फ्लोराइड, ठीक है ना, ऐसे माउथ वॉश जिनके अंदर क्या होता है, फ्लोराइड्स होता है। अच्छा, फ्लोराइड का काम क्या है, फ्लोराइड बड़ी अच्छी चीज है, तुम लोग देखा होगा जहां पे म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन से पानी आता है वो थोड़ा सा कड़वा वगैरह रहता है, है ना, क्यों होता है, क्योंकि उसके अंदर फ्लोराइड मिला हुआ रहता है। फ्लोराइड काम क्या करता है, स्ट्रेंथनिंग इनेमल, जो हमारा इनेमल है जो बता रहा था मैं अभी, उसको मजबूत करेगा, कैविटीज होने से रोकेगा और रिपेयरिंग द एग्जिस्टिंग वंस। अगर कोई कैविटी हो गई है, ये नहीं बहुत बड़ी कैविटी हो गई है, छोटे मोटा नुकसान हुआ है, अगर शुरुआत हो रही है, तो फ्लोराइड उस कैविटी को हमारे दांत में क्या कर सकता है, रोक सकता है। क्लियर है बातें। To reduce the sensitivity of teeth to hot and cold, दांतों में झंझनाहट होना, पता नहीं ठंडा गर्म लगता है दांतों में, ये क्या हो गया, सेंसिटिविटी। दांतों में जब ठंडा गर्म लगने लगे तो उसको हम लोग क्या करते हैं, एक कुछ प्रोडक्ट बनाते हैं जिससे कि दांतों को ठंडा गर्म लगना कम हो जाता है, ठीक है। To prevent various periodontal disease, ठीक है, पेरिडोंटल डिजीज क्या होते हैं, पेरिडोंटल डिजीज किनको कहा जाता है, जो हमारे गम से रिलेटेड होती है। Periodontal disease are mainly the result of infections and inflammations of the gums. मैं बता चुका हूं इन्फ्लामेशन क्या होता है, रेडनेस जो चीज बताई थी मैंने लास्ट टाइम, इन्फ्लामेशन क्या होता है, कहीं पे इन्फेक्शन मतलब कोई चोट जैसा लग जाए, या कभी देखा होगा गाल के अंदर लालपन सा पड़ जाता है, दर्द कर रहा होता है, वही इन्फ्लामेशन होता है। And bones that surround and support the teeth, सीधी सी बात है, वो हड्डियां या गम्स जो टीथ को सराउंड किए हुए हैं उनका अगर इन्फेक्शन हो जाए तो उसके लिए वर्ड इस्तेमाल होता है पेरिडोंटल। उसके लिए क्या वर्ड इस्तेमाल होता है, पेरिडोंटल। क्लियर है। सीमेंट एंड फिलर्स, दांत में खोखले हो जाते हैं तो उसके अंदर सीमेंट भर दिया जाता है, दांतों का सीमेंट अलग आता है, ठीक है। ओरल एंटीसेप्टिक एंड एस्ट्रिंजेंट, है ना, मुंह वगैरह में कभी अल्सर वगैरह हो जा रहे हैं, इन्फेक्शन वगैरह हो जा रहा है, तो उसके लिए एंटीसेप्टिक और एस्ट्रिंजेंट्स भी dental products के अंदर आते हैं। क्लियर है बातें, बातें क्लियर हो गई। तो ये जनरल एक बात थी हमारे बारे में, सॉरी dental products के बारे में कि ये क्या होते हैं, ठीक है, और किस किस तरीके से इनको हम लोग क्या करते हैं, यूज करते हैं। तो चाहो तो यहाँ पर हम लोग, आ, ये हमारा फोर्थ हो गया था, इसको सेंसिटिविटी रोकने वाले को हम पांचवा कर सकते हैं, ठीक है। पेरिडोंटल डिजीज को हम लोग नंबर सिक्स ले सकते हैं हेडिंग बनाने के लिए। सीमेंट एंड फिलर को सातवां कर लेंगे और इसको हम कर लेंगे आठ। तो हम लोगों ने dental products की आठ कैटेगरीज देखी है कि किस तरीके से ये हेल्प करती हैं जो माउथ की प्रॉब्लम होती है उनको ठीक करने के लिए।
तो पढ़ते हैं पहला calcium carbonate जो कि हमारे कोर्स में है। क्या होता है calcium carbonate? It is an ingredient using in our toothpaste. 1975 से ये इस्तेमाल किया जा रहा है हमारे टूथपेस्ट में, ठीक है ना। It is common substance found in rock. पाया कहां जाता है ये? पत्थरों में पाया जाता है। Its most common natural form are chalk, limestone and marble, है ना। चॉक जो हम लोग देखते हैं, लाइमस्टोन और मार्बल बहुत ही कॉमन, ये सब कैल्शियम का, चॉक भी calcium carbonate है, लाइमस्टोन भी calcium carbonate है, और जो मार्बल तुम लोगों के घरों पे होती है वो भी क्या है, calcium carbonate है। It is also component of harder organic material like shells of shells and eggshells. Shells of, ये बहुत थोड़ा हमें लग रहा है गड़बड़ हो गया है, कोई बात नहीं, मैं समझा देता हूँ इसको। ओके, शेल्स एंड एगशेल्स यानी कि जो अंडे के ऊपर कवर होता है, और शेल, शेल जो सीप, सीप देखो, सीप के ऊपर जो हार्ड होता है, हार्डनेस जो होती है व्हाइट कलर की, उसकी बात कर रहा है ये, लाइक शेल्स एंड एगशेल्स, ठीक है ना। उसमें भी क्या पाया जाता है, calcium carbonate पाया जाता है। होता क्या है, इट इज व्हाइट, कैसा है ये, व्हाइट है, ऑर्डरलेस है, कोई खुशबू नहीं होती इसकी, कलरलेस होता है ये, क्रिस्टल्स है ना, सॉलिड फॉर्म में पाया जाएगा, practically insoluble in water, obviously बात है पानी में तो घुलेगा नहीं। हम देख रहे हैं, एग्जाम्पल ही देख रहे हैं हम लोग, दांत है हमारा, जो दांत का इनेमल है, calcium carbonate है उसके अंदर, ठीक है ना। फिर तुम्हारे पास ये क्या कहते हैं, शेल की बात करी, ठीक है, कुछ बैक आ गया क्या, हाँ वही मैं कहूँ चले कहाँ गए हम लोग, ठीक है आओ देखते हैं इधर पे। Organic material like the shells and eggshells. अब ये शेल्स समुद्र वगैरह में सीपिया वगैरह पाई जाती हैं, उनके जो शेल्स होते हैं वो calcium carbonate के बने हुए हैं, तो ऑब्वियसली बात है पानी में अंदर तो घुलेंगे नहीं, घुलते तो बेकार हो जाते, तो इनसॉल्युबल इन वाटर है। Calcium carbonate is mild abrasive, इसके अंदर हल्का सा जो कहते हैं ना एब्रेसिवनेस, यानी कि जो खुरदरापन होता है, काफी हल्का होता है, which help safely remove plaques, है ना। मान लो प्लेक को पपड़ी की तरह समझो कि दांत के ऊपर एक पपड़ी जमी हुई है और तुम calcium carbonate लेकर के ऐसे रगड़ देते हो उसको, तो पपड़ी छुट के बाहर आ जाती है। When brushing and gently polishes away surface stain, और जो सरफेस का स्टेन होता है उसको पॉलिश अवे कर दे रही है, एक तरह से हटा दे रही है। क्लियर है। सम अल्टरनेटिव इंक्लूड्स, अगर ये नहीं है calcium carbonate तो इसका सब्सटीट्यूट, इसकी जगह हम क्या इस्तेमाल कर सकते हैं, अल्टरनेटिव मतलब उसकी जगह पे क्या इस्तेमाल कर पा रहे हैं, hydrated silica gel, hydrated aluminium oxide, magnesium carbonate, phosphate salt and silicate. ये सब चीजें हम लोग क्या कर सकते हैं, calcium carbonate की जगह पर इस्तेमाल कर सकते हैं। बात समझ में आ रही है? तो ये जनरल बातें थी calcium carbonate के बारे में। देखते हैं प्रिपरेशन। तो प्रिपरेशन बड़ी सिंपल है इसकी। कैल्शियम क्लोराइड को हम लोग क्या करेंगे, सोडियम कार्बोनेट के साथ मिक्स कर देंगे बॉइलिंग सॉल्यूशन। इनके जो बॉइलिंग सॉल्यूशन होगा इसको मिक्स कर देंगे तो calcium carbonate प्रेसिपिटेट बन के नीचे बैठ जाएगा और उसको हम लोग बाद में क्या कर लेंगे, फिल्टर करके निकाल लेंगे। फिजिकल प्रॉपर्टी हम लोग पीछे भी यहाँ देख चुके हैं एक तरह से, व्हाइट ऑर्डरलेस वगैरह, तो यही फिजिकल प्रॉपर्टी हम यहाँ लिख सकते हैं। It is white odourless powder, colourless crystals, ठीक है, प्रैक्टिकली इनसॉल्युबल इन वाटर, पानी में प्रैक्टिकली सॉल्युबल नहीं, यानी होता ही नहीं है। क्लियर है। केमिकल प्रॉपर्टी की बात करें अगर हम लोग, इट डिकम्पोजेज ऑन हीटिंग, ये को हीट कर दें अगर यहाँ पर क्या लगा दें, एक डेल्टा, डेल्टा मतलब हीट कर रहे हैं, तो ये कैल्शियम ऑक्साइड और CO2 में टूट जाता है। CO2 तो गैस बन के उड़ जाती है, बचा क्या रह जाता है, calcium oxide. With acid it evolve CO2, again acid के साथ इसको रिएक्ट कराएँ तो calcium chloride and H two C O two, ठीक है, इवॉल्व CO2। एक्चुअली ये जो होता है ये आगे जाके फिर ब्रेक कर जाएगा और अपने अंदर से क्या निकाल देगा, CO2 को इवॉल्व कर देता है। रिएक्शन पूरी नहीं है, कोई बात नहीं, एसिड के साथ भी क्या करता है ये CO2 को इवॉल्व करता है। क्लियर है बातें। स्टोरेज की बात करें तो सिंपल है, स्टोर करना चाहिए इन वेल क्लोज्ड कंटेनर। किसके अंदर स्टोर करना चाहिए, वेल क्लोज्ड कंटेनर के अंदर। चलें आगे, तो हम देखते हैं इसके यूजेस। तो यूज तो समझ में आ ही गया, डेंट क्या कहते हैं, डेंटल प्रोडक्ट है, तो क्या यूज हो सकता है इसका, it is used as dentifrices. तो मेरे ख्याल से डेंटिफ्राइसेस शब्द अब समझ में आ गया है, दंतमंजन। एज एंटासिड, वैसे तो कायदे में इसको लिखना नहीं चाहिए क्योंकि हम लोग यहाँ पर क्या पढ़ रहे हैं, डेंटल प्रोडक्ट पढ़ रहे हैं, लेकिन अगर तुम्हारे पास एग्जाम में आ जाएगा calcium carbonate के बारे में लिखो तो तुम उसके में सब लिख सकते हो, जो तुमने एंटासिड में पढ़ा है वो भी तुम उसके बारे में यहाँ पर ऐड कर सकते हो। मार्केट में किस रूप में आती है, मार्केट में इसकी टैबलेट्स मिल जाएंगी। मार्केट में च्यूएबल्स, जो बच्चे होते हैं इस बच्चों को चबाने वाली टॉफी के रूप में आती है ना, बच्चों के दांत जो गड़बड़ हो जाते हैं क्योंकि बच्चे जनरली खाते नहीं टैबलेट, तो चबाते रहते हैं, वो जो calcium carbonate निकल के उनके मुंह में जाता रहता है और वो उसको रिपेयर करता रहता है। ब्रांड नेम की बात करें तो Tums, Tums Kids, Tums smoothies, इन नाम से इनके ब्रांड, ब्रांड नेम जो है मार्केट में अवेलेबल है। क्लियर है, समझ में आ रहा है? चलें आगे, नेक्स्ट है sodium fluoride. तो देखते हैं sodium fluoride क्या काम करता है। Sodium fluoride varnish is used to prevent caries. देखो वार्निश मतलब समझते हो ना, पेंट, वार्निश मतलब जो एक तरह का पेंट करता है। तो sodium fluoride का वार्निश यूज किया जाता है to prevent caries development, to prevent caries. हर चीज का एक खास यूज होगा, ठीक है ना। इसका खास यूज क्या है, कैरीज डेवलपमेंट के लिए, मतलब उसको रोकने के लिए। अरेस्ट, अरेस्ट मतलब कैद कर लेना यानी रोक देना। Early enamel and सॉफ्ट डेंटाइन कैरीज, यानी कि जो अरेस्ट करता है, रोक देता है अर्ली इनेमल, अर्ली बहुत जो शुरुआती enamel and even soft dentine caries होते हैं, इनेमल के जो सॉफ्ट डेंटाइन कैरीज होते हैं, ठीक है, उनको क्या कर देगा, रोक देगा थ्रू प्रमोशन ऑफ रीमिनरलाइजेशन। ठीक है, ये क्या करता है, तो यहां पर इसको थोड़ा सा इजी लैंग्वेज में हम लोग लिख सकते हैं। sodium fluoride क्या करता है, अरेस्ट करता है या रोक देता है, stops early enamel, uh, enamel caries by process of remineralisation of carious tooth. Carious मतलब जिसके अंदर कैविटी आ चुकी है, ठीक है, बात समझ में आ रही है। तो थोड़ा सा लैंग्वेज यहाँ पे, अ, डिफिकल्ट लग रहा होगा, सिंपल सी बात यही कहना चाह रहा है कि जो इसका पॉलिश होता है वो क्या करेगा, जो शुरुआती कैविटीज क्रिएट हो रही होती है इनेमल के अंदर, ठीक है, इसको चाहो तो लिख लो अलग से, अ, जो अर्ली कैविटीज होती है इनेमल की, ठीक है ना, उनको रीमिनरलाइजेशन प्रोसेस के थ्रू स्टॉप करता है। क्लियर है। It also use to treat tooth hyper sensitivity. दूसरा काम इसका क्या है, हाइपर सेंसिटिविटी, ठंडा गर्म का लगना। टूथ का हाइपर सेंसिटिविटी का मतलब क्या हो जाएगा, ठंडा गर्म, जो ठंडा गर्म लगता है हमको दांतों में, उसको भी ये प्रिवेंट करता है। प्रिपरेशन की बात करें, by reacting sodium carbonate, this is sodium carbonate with hydrogen fluoride, हमको क्या मिल जाता है, sodium fluoride मिल जाएगा। By double decomposition of calcium fluoride, जो calcium fluoride है इसका डबल डिकम्पोजिशन करेंगे with the help of sodium carbonate, तो हमको अगेन क्या मिल जाता है, sodium fluoride मिल जाएगा। क्लियर है? <coughs> क्लियर है? ओके। फिजिकल प्रॉपर्टी की बात करें, क्रिस्टलाइन सॉलिड है, ऑर्डरलेस है, white to greenish in colour है, डिपेंड ऑन इट्स प्योरिटी, कितना ज्यादा प्योर है उसके हिसाब से उसके कलर में क्या आता है, हल्का सा चेंजेस आ जाते हैं। हाइग्रोस्कोपिक है, ये तो वर्ड बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा, जो मॉइस्चर को हवा से एब्जॉर्ब कर लेते हैं उनको हम लोग क्या बोलते हैं, हाइग्रोस्कोपिक बोलते हैं। केमिकल प्रॉपर्टी की बात करें, sodium fluoride वाटर के साथ क्या फॉर्म करता है, हाइड्रोजन फ्लोराइड एच एफ, ठीक है, and sodium hydroxide. Sodium fluoride with chlorine, chlorine के साथ ट्रीट करा देंगे तो हमको क्या क्या दे देगा ये, एन ए सी एल और फ्लोरीन दे देगा ये। क्लियर है। तो केमिकल प्रॉपर्टीज क्या क्या हो रही है, sodium fluoride वाटर के साथ हाइड्रोजन फ्लोराइड और सोडियम हाइड्रोक्साइड दे रहा है, sodium fluoride क्लोरीन के साथ एन ए सी एल और एफ टू दे रहा है। क्लियर है बातें। Storage, it should be kept in, यहां पर एक वर्ड छूट गया है, kept in well closed container है। कैसा है ये, वेल क्लोज्ड कंटेनर। किसमें रखना चाहिए, ऑब्वियसली बात है बंद करके अच्छे से रखना चाहिए। यूज की बात करें, make teeth enamel resistance to acid, teeth का जो इनेमल है उसको रेजिस्टेंट बनाता है। रेजिस्टेंट मतलब ताकि उसके ऊपर कोई फर्क ना पड़े, किसका, एसिड्स का। कौन से एसिड का, कोई बाहर से एसिड नहीं आ रहा है, जो बैक्टीरिया एसिड बनाता है। बैक्टीरिया कौन सा एसिड बना रहा है, जनरली लैक्टिक एसिड। जो मैं स्टार्टिंग में बता रहा था कि बैक्टीरिया जो दांतों में खाना होता है उसको खाता है, उसके बाद एक एसिड बनाता है, उस एसिड का नाम होता है लैक्टिक एसिड। क्या नाम है उसका? Lactic acid. वो एसिड क्या करता है? दांतों को गलाता है, तो उसको रोकेगा ये, आ, उसके लिए रेजिस्टेंट बनाया जाता है ताकि दांतों पे उसको, आ, इस एसिड का असर ना हो। इट प्रमोट रीमिनरलाइजेशन, वापस से इनेमल को फॉर्म होने की प्रोसेस को इंक्रीज करेगा, रीमिनरलाइज करेगा, ऐड करेगा। It use to fluorinate drinking water. देखो मैंने क्या बताया था, जो हमारे म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन, जो म्युनिसिपल से जहाँ से पानी आता है नलकों में, उसमें फ्लोरिन मिला हुआ रहता है, तो पानी थोड़ा सा हल्का सा क्या रहता है, कड़वा जैसा लगता है। तो ये फ्लोरिनेटिंग वाटर पियेंगे तो भी क्या करता है, ये इंटरनली हमारी बॉडी में चला जाता है और वहां से फिर क्या करता है, इफेक्ट डालता है हमारे दांतों पर। क्लियर है? तो पानी को फ्लोरिनेट करने के लिए रीमिनरलाइज करता है और हमारे दांतों को रेजिस्टेंट बनाता है अगेंस्ट एसिड, ताकि एसिड का उसके ऊपर असर ना हो। फॉर्मुलेशन की बात करें तो ऑब्वियसली बात है, पेस्ट के रूप में मिल जाएगा, क्रीम के रूप में मिल जाएगा, जेल के रूप में बनाया जाता है, सोल्यूशन के रूप में बनाया जाता है, ड्रॉप्स के रूप में बनाया जाता है, लोजेंजेस। लोजेंजेस पता है क्या होता है? चूसने वाली टॉफियां, लोजेंजेस, ठीक है ना, चूसने वाली टैबलेट्स को हम लोग क्या बोलते हैं? लोजेंजेस बोलते हैं। ब्रांड नेम की बात करें तो फॉस्फुलर राइंस, फॉस्फुलर जेल और पेरीविडेंट, ये इसके ब्रांड नेम्स है जो मार्केट में तुम लोगों को इजीली अवेलेबल है। चाहो तो इसको नेट पे डाल के देख सकते हो कैसे दिखाई देते हैं ये, ठीक है ना, ब्रांड नेम वगैरह देख सकते हो। नेक्स्ट आते हैं denture cleaner. किस किस के लगे हुए दांत ये? किसी के लगे हैं? खैर ना लगे हो अच्छी बात है। तुम लोग घर में जो ओल्ड पीपल्स होंगे उन लोगों में जो लोग इस्तेमाल करते होंगे नकली दांतों को, ये जो नकली दांतों का सेट होता है इसी को हम लोग डेंचर बोलते हैं, ध्यान रखना। यही क्या कहलाता है? डेंचर। यही क्या कहलाता है? डेंचर बोलते हैं। अब इसको बना तो लिया है लेकिन साफ सफाई भी करनी है इसको, इसको साफ सुथरा भी रखना है। उसी को रखने के लिए हम लोग क्या-क्या चीजों का इस्तेमाल करते हैं, आओ देखते हैं। तो क्या कह रहा है, a denture cleaner also termed denture cleanser, denture cleanser कह लो या denture cleaner कह लो, is used to clean dentures. मैंने बताया डेंचर्स क्या होते हैं, ये रहे dentures. When they are out of the mouth, जब मुंह से निकाल के हम लोग बाहर रख देते हैं, ठीक है ना, दिन भर मुंह में रहते हैं, बाहर रख देंगे तो क्या बैक्टीरिया वायरस कुछ भी उसके ऊपर लग सकता है या गंदे हो सकते हैं, या हम लोग खाना खा के खाते हुए उसका इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसमें गंदगी लग सकती है, तो साफ करना है हमें। हम लोग जब मुंह से बाहर निकाल ले रहे हैं उसे, ठीक है, तब उसको हमें साफ करते हैं denture क्लींजर से। The main use is to control the growth of micro organism. आखिरकार उसमें कहीं दाया में कोई खाना फंसा है, ऐसा ना कोई उसमें बैक्टीरिया वायरस ग्रो करने लग जाए, तो हमें उसको रोकना है।
स्पेशली एक जो फंगस है बहुत जल्दी ग्रो करती है, कैंडाइडा एल्बिकन्स। एक जो फंगस है कैंडाइडा एल्बिकन्स, वो बहुत जल्दी इन डेंचर्स पे ग्रो कर जाती है, तो इसकी साफ सफाई बहुत जरूरी है। Thereby preventing denture related stomatitis, ठीक है, हम इसको साफ करेंगे, रोकेंगे, जिसकी और इसको हम जब रोक देते हैं तो उससे हमें क्या हेल्प मिल रही है, हम सोमाटाइटिस होने नहीं दे रहे हैं। सोमाटाइटिस क्या होता है? Inflammation of the mouth and lips, मुंह का जो इन्फ्लेमेशन होता है, छाले वगैरह पड़ जा रहे हैं, मुंह में कोई इन्फेक्शन हो जा रहा है, उस पूरे इन्फेक्शन को क्या बोलते हैं? सोमाटाइटिस। ये जब डेंचर की वजह से हो गया तो दिक्कत ज्यादा है। डेंचर की वजह से क्यों हो जाता है? क्योंकि हम लोग डेंचर को प्रॉपर साफ सुथरा नहीं कर पा रहे हैं। तो साफ करने के लिए भी हमें क्या चाहिए? क्लीनर चाहिए। वो क्लीनर कैसे होते हैं, क्या होते हैं, आओ देखते हैं। बात समझ में आ गई होगी, डेंचर क्या होते हैं देख लिया, आओ आगे चलते हैं। इंग्रीडिएंट्स, तत्व, क्या क्या तत्व उसके अंदर पाए जाते हैं लिख लो। इंग्रीडिएंट्स क्या है, कौन कौन से तत्व उसके अंदर पाए जाएंगे, किसके अंदर? क्लींजर के अंदर। तो पहला है सोडियम हाइपोक्लोराइट, एक माइल्ड ब्लीच, ब्लीचिंग एजेंट पढ़ा था, उसमें देखा था हम लोगों ने, ठीक है ना। ब्लीच मतलब कि ऑक्सीडाइज कर सकता है, और ब्लीच के सारे काम भी तुम लोगों को पता है। Is the main constituent of several brands of denture cleanser. जो बहुत सारे ब्रांड मार्केट में अवेलेबल है उनमें सबसे ज्यादा मेन कंपोनेंट कौन है? Sodium hypochlorite. अदर इंग्रेडिएंट्स और क्या-क्या हो सकता है? सोडियम बाइकार्बोनेट, ठीक है, citric acid, sodium perborate, sodium polyphosphate, potassium monopersulphate और ईडीटीए, ठीक है, इथाई, इथाइलिन डायमीन टेट्रा एसिटेट, ठीक है, इसका फुल फॉर्म याद कर लेना। अब आगे देखते हैं सोडियम बाइकार्बोनेट क्या कर रहा है, इसी को बेकिंग सोडा कहते हैं, which alkalises the water cleaning the denture, पानी को अल्कलाइज कर देता है और डेंचर को क्लीन करने में हेल्प कर रहा है। सिट्रिक एसिड स्टेन कोई दाग धब्बा पड़ गया तो उसको रिमूव करता है, ठीक है ना। Potassium monopersulphate cleaning and bleaching agent, ये क्लीनिंग एंड ब्लीचिंग एजेंट का काम करता है। तो कई सारे केमिकल्स एक क्लीनिंग एजेंट में हो सकते हैं जो डेंचर को साफ करने में हेल्प करते हैं। तो यहां पर कोई एक चीज नहीं है, कई सारे हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे इसीलिए प्रॉपर जो हमको हेडिंग मिली है कोर्स में डेंचर क्लींजर की मिली है। बात समझ में आ रही है, क्लियर है बातें? आगे आते हैं, प्रॉपर्टीज की बात करें, the ideal properties of denture cleanser includes bactericidal, fungicidal and virucidal. Obviously बात है, अगर कोई बैक्टीरिया, वायरस या कुछ फंगस लग गया तो उसको वो किल कर दे। Non toxic and non irritant with oral tissues. जो अगर मान लो इन केस हमने इसको साफ किया और साफ करने के बाद थोड़ा बहुत कहीं दाएं बाएं लगा रह गया और हमने मुंह में लगा लिया, ऐसा ना हो कि वो केमिकल हमारे मुंह में जा करके हमारे सेल्स और टिश्यू से रिएक्ट करे और उसे नुकसान पहुंचाए। तो नॉन टॉक्सिक होना चाहिए और नॉन इरिटेंट, कोई जलन वगैरह पैदा नहीं करना चाहिए। ओरल, ओरल मतलब हमारा जो माउथ है, माउथ के जो टिश्यूज हैं उनके लिए ये नॉन टॉक्सिक और नॉन इरिटेंट होना चाहिए।
Ease of application and removal without residue, यानी कि इसका अप्लाई करना आसान होना चाहिए। हम लोग जब इसको हटाए, मान लो डेंचर मतलब कोई पेस्ट वेस्ट लगा के धुला हमने, उसके बाद पानी से धुलेंगे तो आसानी से हट भी जाए डेंचर के ऊपर से, ये नहीं कि फंसा रह गया फिर रगड़ रगड़ के। इसको हटाने के लिए मतलब क्लींजर को हटाने के लिए फिर दूसरा कोई चीज़ लगानी पड़ रही है, ऐसा नहीं होना चाहिए। और लॉन्ग शेल्फ लाइफ, उसकी शेल्फ लाइफ लंबी होनी चाहिए, लंबे समय तक काम करना चाहिए, बहुत ज़्यादा महँगा ना हो, इनएक्सपेंसिव हो। Compatible with all material used in denture, जिन चीज़ों से डेंचर बनाया जाता है यानी कि नकली दांतों का सेट बनाया जाता है जिन जिन कंपाउंड से, उन सबके साथ ये कॉम्पेटिबल हो, ऐसा ना हो कि ये किसी कंपाउंड को गला दे या नुकसान पहुंचाए, अदरवाइज हमारा डेंचर भी गड़बड़ हो जाएगा। बात समझ में आ रही है? Storage, keep your denture moist और they may lose their shape, ठीक है। यहाँ पे एक्चुअली क्या है, स्टोरेज तो वही नॉर्मल रहता है, तो यहाँ पर जो डेंचर के बारे में है उसके बारे में लिख दिया गया है। Keep your denture moist और they may lose their shape. Denture को मॉइस्ट रखना चाहिए, अदरवाइज क्या होगा, वो अपना शेप लूज कर देंगे। Follow the instruction on level if you see denture cleanser solution, ठीक है ना। Rinse your denture well under clean water before putting them back in your mouth. Denture को अच्छे से धुल लो वापस मुंह में डालने से पहले। Place the container that holds your denture somewhere safe where it won't be knocked over. Denture को निकाल के मुंह से ऐसी जगह रखो जहां पर कि इजीली उसे क्या ना कर सके हम लोग, कोई है ना चीज, किसी चीज से टक्कर करना लगे, गिर गिरा ना जाइए। यूज की बात करें इन क्लीनिंग डेंचर, मैं फिर बता रहा हूं ये वाले जो स्टोरेज हैं ये डेंचर के लिए है, क्लीनर के लिए नहीं है, ठीक है ना। तुम लोग सोचो कि यहाँ पर कुछ लोग दिमाग लगा रहे होंगे कि ये तो डेंचर के यूज लिख देंगे, हाँ यहाँ पर डेंचर के स्टोरेज, जो डेंचर हम लोग कर रहे हैं वही स्टोरेज यहाँ पर लिखे हुए हैं। क्लियर है? यूजेस इन क्लीनिंग डेंचर्स, जो क्लींजर है जाहिर सी बात है डेंचर को क्लीन करने में काम आएंगे। दे फाइट बैड ब्रीथ, बदबू को भी क्या करते हैं, कम करते हैं विद एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी। डेंचर में से अगर कोई बदबू वगैरह आ रही है तो उसको भी ये क्या कर देते हैं, सा-, आ, कम कर देंगे या हटा देते हैं। क्लियर है? फॉर्मुलेशन, मार्केट में जो क्लींजर है, डेंचर क्लींजर है, वो लिक्विड सॉल्यूशन, पेस्ट, पाउडर और टैबलेट के रूप में अवेलेबल है। ब्रांड्स की बात करें तो सिक्योर, क्लिंजोडेंट और पॉलिएंट के नाम से मार्केट में ये अवेलेबल हैं। जो लोग इस्तेमाल करते हैं डेंचर का उनको इसके बारे में पता होगा। क्लियर है? denture एडहेसिव, एडहेसिव मतलब होता है चिपकाना। एडहेसिव मतलब क्या है, चिपकाना। denture adhesives are paste, ये पेस्ट भी हो सकते हैं, देख सकते हैं पेस्ट दिखा रखा है मैंने, फिक्सोडेंट, पाउडर के रूप में भी हो सकता है। और adhesive pads, pads, adhesive pads का क्या मतलब है कि एक तरह का फॉर्म का बना हुआ रहता है, ठीक है, उस रूप में पाया जाएगा ये। That may be placed in और ऑन डेंचर। एक्चुअली है क्या, मैं थोड़ा समझा दूं। ये होता क्या है, ये डेंचर है, ठीक है, दांतों का सेट है, मुंह में लगा हुआ है, हो गया दो महीना चार महीने साल भर हो गया, तो मुंह का शेप क्या, अगर ओल्ड पीपल है तो दांतों की जो दांतों की हड्डियां वगैरह है वो थोड़ा सा सिकुड़ जाती हैं, ठीक है। सिकुड़ने की वजह से क्या होता है, ये जो डेंचर है ये तो साइज उतना ही है, मुंह थोड़ा सा सिकुड़ गया है, तो ये डेंचर अब क्या हो गया, लूज, क्या हो रहा है, लूज होना स्टार्ट हो गया है। अच्छा, पूरा दांतों का सेट कॉस्टली बनता है, सबको पता है। तो होता क्या है, जब वो लूज होने लगता है तो हम लोग ये जो एडहेसिव्स होते हैं इसको यहाँ पे लगा करके, अब इसको तो यहाँ पे सिर्फ इतना दिखा रखा है, लगा करके इसकी एक परत सी तैयार कर दी जाती है, और फिर उसको जब लगाएंगे तो ये क्या आएगा, सेट बैठ जाएगा, फिर इसका लूजनेस क्या होती है, खत्म हो जाती है। तो एडहेसिव्स मतलब जो डेंचर में चिपका दिए जाएंगे, और फाइनली जो डेंचर हमारा लूज हो रहा है ये दांतों में क्या होता है, प्रॉपरली, प्रॉपरली सेट हो जाता है। क्लियर है? तो इसीलिए लिखा हुआ है denture adhesives are paste. ये पेस्ट हो सकते हैं, पाउडर, पाउडर भी होंगे तो धीरे धीरे फूल जाते हैं, और एडहेसिव पैड्स है ना, एक मोटी गद्दी टाइप से रहती है, इसको उसके ऊपर रख देंगे, पानी पड़ता है तो वो भी फूल जाती है और चिपक जाती है। फिर that may be placed in, अंदर या ऑन डेंचर, डेंचर के ऊपर, to help them stay in place, ताकि वो अपनी एक जगह पर बने रहें जब हम मुंह में लगाते हैं। Sometimes denture adhesive contain zinc to enhance adhesive adhesion. कई बार हम लोग उसमें जिंक भी डाल देते हैं ताकि उसका जो एडहेसिव प्रॉपर्टी है इस डेंचर एडहेसिव की वो इंक्रीज कर जाए। उम्मीद कर रहा हूं ये बात समझ में आ रही होगी कि डेंचर एडहेसिव क्या होते हैं। ओके, आगे आते हैं। इन मोस्ट केसेस प्रॉपरली, देखो लिखा हुआ है, ज्यादातर केसेस में क्या होता है, properly fitted and maintain denture should not require the use of denture adhesive. जहां पर, अ, डेंचर प्रॉपरली फिट हो रखा है और कोई लूजनेस नहीं है, वहां पर हमें एडहेसिव की जरूरत नहीं है। लेकिन ओवर द टाइम, समय के साथ, shrinkage in the bone structure, जो बोन का स्ट्रक्चर होता है हमारा वो श्रिंक कर जाता है, सुकड़ जाता है। श्रिंक मतलब सुकड़ गया। इन द माउथ, माउथ सुकड़ गया, causes denture to gradually become loose. फिर धीरे क्या होता है, डेंचर मेरा लूज हो जाएगा। व्हेन दिस ऑकर, जब ऐसा होगा, the denture should be relined, उसको वापस से लाइन पे लाना पड़ेगा, और new denture made that fit the mouth properly, या फिर नया बनाना पड़ेगा। ठीक है, नया बनाओगे तो ऑब्वियसली बात है कॉस्टली होगा। डेंचर एडहेसिव फिल्स गैप, जो गैप क्रिएट हो गया है ये एडहेसिव उसको फिल कर देते हैं by shrinking bone and give. अच्छा ठीक है, क्या कह रहा है, डेंचर एडहेसिव फिल करते हैं उस गैप्स को जो कि क्रिएट किए गए हैं बोन श्रिंकिंग की वजह से, and give temporary relief, uh, relief from loosening denture. ठीक है, बोन श्रिंक कर गई है तो हम लोग क्या कर लेंगे, कुछ दिन तक इसका इस्तेमाल करके चला ले जाएंगे। जब बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी तो, तो फिर नया हमको बनाना ही पड़ेगा। बात समझ में आ रही है। कंपोजिशन की बात करें कि आखिर एडहेसिव में होता क्या क्या है। तो मेन इंग्रेडिएंट्स, इंग्रेडिएंट्स मतलब कौन से तत्व इसके अंदर होते हैं, तीन ग्रुप में बांटा गया है। सबसे पहला होता है एडहेसिव एजेंट, कौन कौन से होगा, tragacanth, gelatin, methyl cellulose, acacia, hydroxyl methyl cellulose, ठीक है, karaya gum, sodium carboxyl methyl cellulose, pectin and synthetic polymers like acrylamides, acetic, polyvinyl and polyethylene oxide, ठीक है। कोई भी दो तीन याद कर लेना, मैंने सारे लिख दिए लगभग यहाँ पे। ये सारे मेन एडहेसिव एजेंट्स होते हैं जो एडहेसिव का काम करेंगे। उसके अलावा एंटी माइक्रोबियल एजेंट्स, ऑब्वियसली बात है जब वो मुंह में रहेगा तो उसके अंदर एंटी माइक्रोबियल एजेंट्स भी होने चाहिए, अदरवाइज क्या होगा, उसके अंदर माइक्रोब्स ग्रो कर सकते हैं। तो sodium tetraborate, ethanol, hexachlorophene and sodium borate, ये हम लोग इस एडहेसिव के अंदर as a anti microbial agent डाल देते हैं, ठीक है। तीसरा क्या चीज इस्तेमाल करते हैं, कुछ और एजेंट कई बार इस्तेमाल कर लेते हैं, प्लास्टिसाइजिंग एजेंट जो प्लास्टिक की तरह बिहेव करवाएगा इसको, flavouring agent like oil of peppermint, oil of wintergreen and wetting agent. तो ये सारे क्या है कुछ, ये हर बार जरूरी नहीं कि डालें हम लोग, ठीक है, आ, डाल देते हैं कई बार, ठीक है, जिससे कि उसका फ्लेवर थोड़ा सा सही लगता है, मुंह में जब लगा रहता है तो दिक्कत, मतलब उसका ज़्यादा अजीब सा नहीं फील होता है, खुशबू आती रहती है, एक स्वाद सा बना रहता है, ठीक है। मोड ऑफ एक्शन की बात करें तो देखो हम लोग इसका इस्तेमाल कैसे होता है, काम कैसे करता है। Denture adhesive are supplied as paste, powder और क्रीम। हम लोग क्या करेंगे, जो मैंने देखा था यहाँ पर स्टार्टिंग में दिखाता हूँ मैं, इसको हम लोग पेस्ट, पाउडर, क्रीम की तरह इसको ऊपर ऐसे लगा देंगे, क्लियर है, ठीक है। As the adhesive powder absorb water, जैसे हमने इसके ऊपर लगा दिया था, अभी देखा था पीछे डायग्राम को दिमाग में रखो, उसके ऊपर रखा हुआ है, ये स्वेल करेगा, फूलेगा to many times their original volume. अपने जो वॉल्यूम हमने यहाँ डाला है, जैसे पानी लगेगा उसके ऊपर, ठीक है, पानी कहाँ से लगेगा, पानी डालेंगे नहीं, उसको जब मुंह में डालते हैं ना तो मुंह का सलाइवा से पानी खींचता है और फूलना शुरू करता है फिर वो, और बहुत ज़्यादा फूल जाता है। And the anion so form, उसके अंदर जो एनाइन बनेंगे वो इंटरेक्ट करते हैं, मिल जाते हैं कैटाइन से in the protein in the oral mucous membrane. हमारा जो मुंह के अंदर जो म्यूकस मेम्ब्रेन है उसकी कैटाइन, जो प्रोटीन के पास कैटाइन होता है उससे जाके मिल जाएगा। The viscosity of adhesive is increase by the thick saliva. जो वो हल्का सा, अ, ट्यूब से निकलेगा तो पेस्ट टाइप का होता है, लेकिन जैसे ही सलाइवा उसमें मिलता है तो बहुत ज़्यादा गाढ़ा होता हुआ चला जाता है, विस्कस हो गया, विस्कोसिटी गाढ़ा होपन उसका बढ़ता चला जा रहा है, ठीक है। There bye जिसको द्वारा इंक्रीजिंग the denture retention. अब होता क्या है, धीरे धीरे फूलता जा रहा है, फूलता जा रहा है, सेट होता जा रहा है, ठीक है। वो फूल करके ये फूल करके जब मुंह में डालेंगे फूल करके पूरे में फैल जाएगा ये, ठीक है, और ये मुंह के अंदर लगा हुआ है। फिर डॉक्टर उसको बाहर निकालता है और कहीं पर अगर एक्स्ट्रा वगैरह होता है तो उसको काट पाट, जो एक्स्ट्रा रह गया उसको एक छोटी सी आती है, सीजर टाइप का रहता है, उससे काट करके जो एक्स्ट्रा बाहर निकल आता है उसको वो हटा देता है, और जो गैप क्रिएट हो गया था वो गैप क्या होता है, फिल हो जाता है। क्लियर है बातें? ठीक है। The increase viscosity of the adhesive cream result in their lateral spread. Lateral मतलब साइड में फैल जाते हैं, फिर ये भाई जगह तो मिल नहीं रही है, फूलते जा रहे हैं तो साइड में पूरे फैलते जाएंगे। एक्सक्लूडिंग एयर, हवा निकलती जाती है, एंड सलाइवा, सलाइवा भी बढ़ता जा रहा है, thereby increasing the retention. अब क्या हो रहा है, उसका रिटेंशन मतलब पूरा तरफ चारों तरफ फैल जाएगा और वो अच्छे से क्या होगा, रिटेन कर पाएगा, मुंह के अंदर रह पाएगा। पहले क्या था, लूज था, खटाक से निकल जाता था, अब वो क्या हो गया, आराम से उसके अंदर रह सकता, फिटिंग उसकी बढ़िया हो गई। Requirement of an ideal denture की बात करें, क्या क्या रिक्वायरमेंट है ये सबको पता है, क्या क्या होता है, ठीक है। ये जेल, क्रीम और पाउडर के फॉर्म में होना चाहिए, बायो कंपेटिबल होना चाहिए, यानी कि मुंह के अंदर जाएगा तो दिक्कत नहीं देना चाहिए, नॉन टॉक्सिक होना चाहिए, नॉन इरिटेंट होना चाहिए, होना चाहिए, सेम वर्ड आ गया। It should have a neutral odour and taste, इसका कोई भी ऑर्डर या टेस्ट नहीं होना चाहिए तो ज्यादा अच्छा है। पीछे मैंने कहा था डाल देते हैं, लेकिन ना हो तो ज्यादा अच्छा है। Easy application and removal from the tissue surface of the denture, यानी कि डेंचर पे लगाया फिर मुंह में डालेंगे, अब ऐसा ना हो कि हमारे मुंह से चिपक जाए, ऐसा नहीं होना चाहिए ना, तो इसीलिए easy removal from the tissue surface of the denture. Discourage microbial growth, microbes growth को ना बढ़ने होने दे। Adhesiveness should be retain for 12 to 16 hour, जो उसकी एडेसिवनेस है वो 12 से 16 घंटे रहनी चाहिए। Increase the comfort, retention and stability of the denture. Denture की जो कंफर्टनेस है, रिटेंशन है, यानी कि मुंह में लगा रहा है और उसकी स्टेबिलिटी को क्या करे, वो इंक्रीज कर दे। यानी कि ओवरऑल जैसा मेरा ओरिजिनल डेंचर बनाता है, अगर काफी हद तक उसको वैसा ही कर दे तो बहुत अच्छी बात है। फॉर्मुलेशन की बात करें तो जो एडेसिव होते हैं हमको पेस्ट, पाउडर और जेल के रूप में मार्केट में मिलेंगे। ब्रांड्स की बात करें तो फिक्सोडेंट, सी बॉन्ड और पॉलीग्रिप, ये तीन ब्रांड के नाम से मार्केट में अवेलेबल है। क्लियर है? क्लियर है बातें ये सारी? चले आगे। Mouth washes, माउथ वॉश सबको पता होगा ना, कुल्ला कर लेते हैं, वो आता है कॉलगेट का आता है, क्लोजअप का आता है, लिसरीन, लिसरीन का आता है, एक सब ने देखा होगा। तो माउथ वॉश सब जानते हैं, तो माउथ वॉश सब जानते हैं तो ठीक है, चलते हैं फटाफट कर लेते हैं इसको। Mouth wash is a liquid solution, एक लिक्विड सॉल्यूशन होता है फॉर रिंसिंग, रिंस मतलब धोना, एंड क्लीन, क्लीन करना किसको, माउथ को। माउथ को हम धुल रहे हैं और साफ कर रहे हैं, किसकी हेल्प से, माउथ वॉश की हेल्प से। A liquid mouth wash is often used in dental hygiene. Dental hygiene, hygiene मतलब साफ सफाई, हाइजीन मतलब साफ सफाई, यानी कि दांतों की साफ सफाई के लिए हम लोग क्या करते हैं, इसका इस्तेमाल करते हैं। An antibacterial mouth wash helps gums infection and gargling it can help prevent sore throat. जो खराशें, सोर मतलब खराश पड़ रही है जो गले में, गले में क्या पड़ जा रही है, खराश पड़ जा रही है और गम्स में अगर कोई इन्फेक्शन हो रखा है तो ये उसको क्या करता है, दूर करने में हेल्प करेगा। इंग्रेडिएंट ऑफ माउथ वॉश, अब माउथ वॉश भी किसी एक केमिकल से नहीं बना होता है, कई सारी चीजें होती हैं। इसके अंदर हम फ्लेवरिंग एजेंट डालते हैं, जैसे यूकेलिप्टॉल और मेंथॉल डाल देंगे। प्रिजर्वेटिव डालेंगे ताकि ये लंबे समय तक टिका रहे, सोडियम बेंजोएट। व्हीकल बनाते किसमें, इसको पानी के अंदर बनाते हैं। स्वीटनर डालेंगे ताकि टेस्ट इसका मीठा रहे, टेस्ट बहुत ज़्यादा इसका कड़वा ना हो जाए। कलरेंट, कलर डाल देते हैं। एंटीसेप्टिक एजेंट जनरली फ्लोराइड डालते हैं जो दांतों को हेल्प भी करता है। और डिटर्जेंट, डिटर्जेंट मतलब जो दांतों को साफ सफाई भी दे, ठीक है ना। तो जनरली इतने सारे केमिकल से मिलकर के क्या बनता है, हमारा माउथ वॉश बनता है। प्रिपरेशन की बात करें तो डिजॉल्व कह रहा है, dissolve the benzoic acid in chloroform, add glycerine and mix, उसको मिक्स कर दो। Dissolve the cinnamon, cinnamon peppermint है ना, and phenol in alcohol and mix two solution together, mix for two hour, chill, ठंडा करो और फिल्टर कर दो। तो ठीक है, कई सारे प्रोसेस है, मैं फिर बता दूं मैं, अगर कोई बच्चा नेट वगैरह पे जाएगा या हो सकता है किसी और बुक से पढ़ रहा हो तो कई सारी प्रोसेस है। यहाँ पे हमने एक प्रोसेस का जिक्र कर दिया कि किस तरह से ये बन सकता है। क्लियर है? सिनेमन वगैरह पता है, पेपरमिंट जो होता है ये अपना सिनेमन दालचीनी वगैरह हो गया, पेपरमिंट जो वैसा है ना ठंडा ठंडा स्वाद आता है, ठीक है। Properties, it must be non toxic, इसको टॉक्सिक नहीं होना चाहिए, कॉस्ट कम हो, should not irritate oral cavity, ऐसा ना हो कि हम मुंह में जब डाल रहे हैं उसके बाद मुंह में जलन वगैरह स्टार्ट हो जाए। Strong enough to mask foul smell of mouth, है ना, पता चला कि जल्दी जल्दी में कुल्ला किया इससे और चले गए, अब पता चला मुंह से बदबू ही आ रही है तो बेकार है फिर ऐसा माउथ वॉश, है ना, मुंह से बदबू नहीं आनी चाहिए। एक्शन शुड बी क्विक, कुल्ला तुम घंटे भर तो करोगे नहीं, डाला दो तीन बार हिलाया और खत्म, यानी कि उस पांच से दस सेकंड के अंदर ही इसको अपना काम करना होगा, इसीलिए इसका एक्शन क्विक होना चाहिए। स्टोरेज, ठीक है, वेल क्लोज कंटेनर, प्लास्टिक की बोतलों में आता है तो वेल क्लोज कंटेनर के अंदर इसको रहना चाहिए। यूज, जाहिर सी बात है, माउथ ओरल कैविटीज में एंटीसेप्टिक, एंटी एंटीबैक्टीरियल का काम करता है, एस्ट्रिंजेंट का काम करेगा, cooling and refreshing, refreshing action का काम होता है, कूल मुंह में ठंडक सा लेके आता है और क्या करता है, फ्रेशनेस ही आ जाती है। बात समझ में आ रही है? फॉर्मुलेशन मार्केट में सिर्फ और सिर्फ सॉल्यूशन के रूप में ही पाया जाता है। ब्रांड्स की बात करूं तो तुम लोग जानते ही हो, कोलगेट, क्लोजअप और लिसरीन बहुत ही कॉमन ब्रांड्स हैं जो मार्केट में क्या है, ये अवेलेबल है। क्लियर है? नेक्स्ट लेक्चर जो लास्ट टॉपिक बचा हुआ है मेडिसिनल गैसेस का, जिसको कि उम्मीद करता हूं मैं शायद कल तक इस चल, इस वाले लेक्चर को ही मैं अपलोड कर दूंगा। ठीक है, तो चीज़ों की जो मेन हेडिंग्स हैं जैसे dental products, तो उस हेडिंग को अच्छे दिमाग में सेट कर लो। उसके बाद जो अंदर के मेन चार पांच हमारे पास कंपाउंड दे रखे होते हैं उनको तो खैर रटना ही पड़ेगा, याद करना पड़ेगा, लेकिन मेन हेडिंग अगर याद कर लोगे तो जल्दी से सारी चीज़ें तुम्हें क्या होंगी, लर्न होंगी। ओके, तो क्या करना है, पढ़ाई करनी है और रिवाइज करना है। करोगे ना? All the best.